नमस्कार दोस्तों, MEENA BOUTIQUE में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों इस video में एक latest sleeves design लेकर आया हूं। छोटा सा video है, इसे बटरफ्लाई या umbrella sleeves कह सकते हैं। video पूरा देखेंगे तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगी। तो चलिए इसे बनाना सीख लेते हैं। आस्तीन को बनाने के लिए सबसे पहले तो दोस्तों आपको एक बात का विशेष ध्यान रखना है, जो कपड़े का चुनाव कर रहे हैं वह कपड़ा गिरता हुआ हो, जैसे कि आप लाइक्रा, होजरी, साटन इस टाइप का कपड़ा लें और जो लुक भी काफ़ी अच्छा दे। ठीक है, इसके लिए आपको कम से कम आधा मीटर से पौन मीटर कपड़े की ज़रूरत पड़ेगी। ठीक है, तो ये मेरा कपड़ा आधा मीटर है, यानी कि 21 इंच मैं एस इस तरह से है और 21 इंच 21 इंच इस तरह से है। और इसे मैंने दो आस्तीन के हिसाब से डबल फोल्ड कर लिया है। ये देखिए, ये मेरा डबल फोल्ड है। ठीक है, ये मैं साटन में बना रहा हूँ। इस तरह से डबल फोल्ड कर लिया और फिर से इसे इस तरह से डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ से लेके इसे फिर इसे फोल्ड कर लिया। करीबन ये चार चार आठ तय में हमने फोल्ड कर लिया है। अब दोस्तों यहाँ की दूरी नापेंगे, ये दो दूरी आ रही है, ऐसे ही करके यहाँ पर एक निशान लगाएंगे। ठीक है, और इस निशान को आप इस तरह से लगाते हुए यहाँ से इसे गोलाई देंगे इस तरह से। यहाँ इस निशान को इस निशान से मिला लेंगे परफेक्टली बराबर और यहाँ से कटिंग कर लेंगे। सीधा करने के बाद में यहाँ पर मिड में एक निशान लगाएंगे, जो यहाँ से दूरी का और यहाँ से दूरी का एक बीच सेंटर का निशान है। इस निशान पे यहाँ पर इस तरह से आपको एक सीधा निशान ड्रॉ करना है। ठीक है, इस तरह से अपन ने ड्रॉ कर लिया। यहाँ से थ्री इंच इस तरफ आपको निशान लगाएंगे एक इस तरफ। के बाद अब आपको जो भी आपने टॉप ब्लाउज जो भी आपने रेडी किया है जिसमें आप लगाना चाहते हैं उसका आर्मोल नाप लें। उसका आर्मोल आप जो साइड है नीचे से वो पहले ही कर लें और यहाँ से उसका मुड्डा नाप लें, उसकी जो दूरी है वो कितनी है। ये देखिए साढ़े सात आ रहा है मेरा, तो करीबन पंद्रह इंच हो गया। तो इसी इंच आप पंद्रह को पंद्रह, ये पंद्रह इंच हो गया अपना ये वाला। ठीक है, तो पंद्रह का फिर आप कर लें, ये तो हो गया अपना फोर फोर, यानी कि ये तो हो गया अपना करीबन पौने चार इंच। ठीक है, और इसका भी एक फोल्ड और कर लेंगे आप, ये वाला, ये आ जाएगा अपना दो, यानी कि दो में एक सूत कम है। तो इस निशान से हम यहाँ पर निशान लगाएंगे एक, और ऐसे ही करके एक निशान इस तरफ लगा लेंगे और ऐसे ही इस तरफ लगा लेंगे और एक निशान यहाँ पर लगा लेंगे। और इन निशान को आप गोलाई से इस तरह से गोलाई में मिलाएंगे, ठीक है। इसका ये मेन ये वाला निशान हो गया, या आप इस तरह से कर सकते हैं, यहाँ से पकड़ेंगे इसे और इसे मिला लेंगे इस तरह से, ठीक है। इस तरह से आप मिला लें, इस कपड़े का बिल्कुल विशेष ध्यान रखें और इसका बीच सेंटर आप इस तरह से ले लें, इन इनको मिलाते हुए। अब यहाँ पर 15 इंच जो अपनी गोलाई है स्लीव्स की वो लगा लें। ये दो तरीके हैं, यानी कि आपका 15 का चौथा जो होगा करीबन पौने चार इंच के आसपास यहाँ पर ये आ जाएगा, ठीक है। और जैसे ये नाप है यहाँ से पौने तीन इंच आ रहा है, ऐसे ही बराबर पौने तीन इंच पे ये निशान लगा लें और पौने थ्री इंच पे ये निशान लगा लें। इनको इस तरह से मिलाएं अच्छे से, ठीक है। इनको मिलाने के बाद फिर से आप एक बार ना और नाप लें इसे, तो ये अपना थोड़ा सा ज़्यादा जा रहा है तो इसके एक सूत थोड़ा सा अंदर की साइड रखेंगे, ठीक है। इस तरह से अंदर की साइड रखेंगे और एक्स्ट्रा मार्जिन भी इसी में रखेंगे हम सिलाई के लिए। मार्जिन छोड़ते हुए कटिंग कर लेनी है, जो इस तरह से अपनी गोलाई में कटिंग हो जाएगी, ठीक है। और इसे कर लेते हैं सीधा इस तरह से। इस तरह से अपनी आस्तीन कटिंग हो गई है। अब क्या करना है हमें, यहाँ पर आप चाहें तो बारीक पीकू करवा सकते हैं और या फिर आप इसमें बारीक फोल्ड कर सकते हैं, बिल्कुल बारीक फोल्ड, ठीक है। ये काम हो जाएगा। और ये जो रहेगा अपना शोल्डर वाला हिस्सा, यहाँ पर इसका सेंटर पहले ही लगा लें, ये शोल्डर के ऊपर आएगा और ये वाला जो हिस्सा होगा ये अंडर आर्म होल्स नीचे की तरफ आएगा। तो ये पहले निशान लगा लें तो इधर उधर अपना घूमेगा नहीं। ये गोल आस्तीन चढ़ेगी दोस्तों, गोल आस्तीन पे भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, कैसे चढ़ाते हैं, क्या फ़ायदे हैं, क्या नुकसान है। तो इस तरह से ये हो गया। और इसे लगाना आसान है, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे आप यहाँ से रखेंगे, यहाँ से इसे लगाएंगे तो ये नीचे आ जाएगा और ये वाला शोल्डर है ऊपर की तरफ, ये वाला पार्ट ऊपर की तरफ आ जाएगा। आपको इस तरह से रख के लगाना है तो आसानी से लग जाएगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। इस तरह से आपको शोल्डर पे अटैच करना है और इसके बाद में आप इस तरह से इसे देखेंगे तो इसका जो लुक है वो बहुत ही प्यारा आपको दिखने वाला है इस तरह से, ठीक है, ये देखिए बहुत ही शानदार लुक है। और दोस्तों यहाँ पे बताना चाहूँगा इसकी जो लेंथ है आप अपने अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं, ज़्यादा भी रख सकते हैं और कम भी रख सकते हैं। ठीक है, इन दोनों का एक ही चीज़ है कि ये वाला पार्ट थोड़ा सा इससे छोटा ही रहे तो ज़्यादा बेस्ट रहेगा। ये वाला पार्ट अगर बाहर निकलता है, बड़ा रहता है तो भद्दा दिखता है, इसलिए इस पार्ट को हमेशा हो सके तो इस पार्ट से बड़ा रखें। अपने अकॉर्डिंग इस sleeves की लंबाई आप डिसाइड कर सकते हैं और एक शानदार अम्ब्रेला butterfly sleeves बना सकते हैं। तो देखा दोस्तों, आपने चंद मिनटों में इस शानदार sleeve design को बनाना सीख लिया है। दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर करें, share करें। हमारे चैनल पे आप फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर हमें सपोर्ट करें ताकि हम बेहतर वीडियो आप लोगों के लिए बनाते रहें। साथ में बेल का आइकन ज़रूर से दबाएं और ऑल पे क्लिक करें तो हमारे आने वाले वीडियोज़ के अपडेट आप तक पहुंचती रहेगी। तो दोस्तों कल फिर मिलूंगा एक नई इंफॉर्मेशन नए वीडियो के साथ। तब तक हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।